उत्तराखंड में कुदरत अपना रौद्र रूप धारण किए हुए है। रुद्रप्रयाग में केदारनाथ मार्ग पर देर रात बादल फटने से तबाही मची है। पानी के सैलाब में कई लोगों के दबे होने की खबर है। बादल फटने से टेंटों में सो रहे करीब छह लोग फंस गए, जिनमें से पाँच लोगों को निकाल लिया गया है। उधर चमोली में भी भारी बारिश का तांडव देखने को मिला है। पीपलकोटी में बीती रात बादल फटने से भारी तबाही मची है, जहाँ कई वाहन मलबे में दब गए, जबकि एक दो लोग भी लापता होने की जानकारी सामने आ रही है। वहीं बद्रीनाथ राष्ट्रीय राजमार्ग पर पीपलकोटी के पास भारी मलबा आने के कारण सड़क का कुछ हिस्सा बह गया है। बागेश्वर उपचुनाव की घोषणा होने के बाद से प्रदेश में राजनीतिक सरगर्मियाँ तेज हैं। चुनाव की तैयारियों के साथ ही एक पार्टी से दूसरी पार्टी का दामन थामने का सिलसिला भी शुरू हो गया है। कुछ दिन पहले नेता रंजीत दास कांग्रेस का हाथ छोड़ बीजेपी में शामिल हुए थे। अब आम आदमी पार्टी के पूर्व प्रदेश उपाध्यक्ष बसंत कुमार और पूर्व प्रत्याशी भैरवनाथ टमटा ने कांग्रेस का हाथ थाम लिया है। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष करण माहरा और नेता प्रतिपाल यशपाल आर्य ने दोनों नेताओं को सदस्यता दिलाई। आप नेता बसंत कुमार को कांग्रेस में शामिल करने पर बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र भट्ट ने सवाल उठाए हैं। महेंद्र भट्ट ने कहा कि एक तरफ़ कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष करण माहरा शनिवार को ही पैनल में भेजने का दावा कर रहे थे, जबकि बसंत कुमार की ज्वाइनिंग रविवार को कराई गई। इससे साफ़ है कि कांग्रेस के पैनल में दूसरे दल के नेता का नाम था। यह कांग्रेस के स्थानीय कार्यकर्ताओं का अपमान है। यदि पैनल में बसंत कुमार का नाम नहीं था तो फिर क्या कांग्रेस पैनल के अनुसार ही प्रत्याशी का चयन करेगी? इस बीच भट्ट ने दावा किया कि बीजेपी उपचुनाव में भी शानदार जीत दर्ज करेगी।
बसंत कुमार किसी एक राजनीतिक दल के कार्यकर्ता की कांग्रेस में सदस्यता, ये एक स्वाभाविक पक्ष होता है, कोई कोई व्यक्ति किसी दल में जा सकता है। लेकिन मेरा प्रश्न यह है कि करण मेहरा जी कह रहे हैं कि हमने अपने तीन नाम का पैनल अपने पार्लियामेंट्री बोर्ड को भेजा है, तो करण मेहरा जी आज ये स्पष्ट करेंगे कि बसंत कुमार का नाम पैनल में किस आधार पर गया। जो व्यक्ति कांग्रेस का सदस्य न हो उसका नाम आखिर किस आधार पर अपने सेंटर को उन्होंने भेजा है।
बेरीनाग में ब्लॉक कांग्रेस कार्यकारिणी की बैठक आयोजित की गई, जिसमें कांग्रेसी कार्यकर्ताओं ने बीजेपी सरकार पर लगातार महँगाई और बेरोजगारी बढ़ाने का आरोप लगाया। वहीं कांग्रेस की प्रदेश सचिव रेखा भंडारी ने बीजेपी के डबल इंजन की सरकार में महिलाओं का उत्पीड़न करने और मणिपुर की घटना पर आक्रोश जताया और बीजेपी सरकार में लगातार कांग्रेसी कार्यकर्ताओं का उत्पीड़न का भी आरोप लगाया। इस दौरान कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने आगामी लोकसभा और पंचायत उपचुनाव की तैयारी में जुटने की अपील की।
आज ब्लॉक कांग्रेस कमेटी द्वारा यहाँ पर एक बैठक का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें हमें जिला कांग्रेस कमेटी से आदेश दिया गया है कि बेरीनाग में ब्लॉक कांग्रेस कमेटी की बैठक करके ग्रामीण क्षेत्र में बूथ ग्रामीण अध्यक्ष और हर गाँव में एक एक ग्रामीण अध्यक्ष और उन्हीं से बूथ अध्यक्षों का चुनाव करना है। साथ में आज जो ये बैठक की है, काफ़ी समय हो गया विधानसभा के बाद जो इस तरह की बैठक यहाँ पर किया जा रहा है। मैं चाहता, मैं और मेरे साथी जो भी हमारी टीम यहाँ पर है कांग्रेस की, वो पूरी तन मन धन से आने वाले चुनाव की तैयारी कर रही है।
विधानसभा अध्यक्ष ऋतु खंडूड़ी भूषण ने कोटद्वार भावर के आपदा से विभिन्न क्षेत्रों में हुए नुकसान का जायजा लिया। उन्होंने भावर कोटद्वार को जोड़ने वाले वैकल्पिक मार्ग मवाकोट, कण्वाश्रम, उदयरामपुर, नयाबाद, तेली स्रोत, झंडी चौड़ जैसे अलग अलग आपदा प्रभावित क्षेत्रों का अधिकारियों के साथ स्थलीय निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने अधिकारियों को जरूरी सुझाव और दिशा निर्देश दिए। इसके अलावा विधानसभा अध्यक्ष ने बाढ़ प्रभावितों से बातचीत कर उनकी समस्याओं और जरूरतों को सुना, साथ ही हर संभव मदद करने का आश्वासन दिया है। विधानसभा अध्यक्ष ऋतु खंडूड़ी ने कोटद्वार भावर के आपदा से विभिन्न क्षेत्रों का जायजा लेने के बाद विधानसभा अध्यक्ष ने झंडी चौड़ स्थित प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र का निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने स्वास्थ्य कर्मियों से स्वास्थ्य केंद्रों में दवाइयों की उपलब्धता की जानकारी ली। स्वास्थ्य कर्मियों ने विधानसभा अध्यक्ष ऋतु खंडूड़ी भूषण को स्वास्थ्य केंद्र में पेयजल पानी की कमी से अवगत कराया, जिस पर विधानसभा अध्यक्ष ने स्वास्थ्य केंद्र की हर संभव मदद करने का आश्वासन दिया। इस दौरान विधानसभा अध्यक्ष ने स्वास्थ्य कर्मियों को मरीजों को प्राथमिक उपचार के लिए दवाइयों को स्वास्थ्य केंद्र से ही देने के सख्त निर्देश दिए हैं। उत्तराखंड में मानसून की बारिश कहर बरपा रही है। बारिश के चलते पर्वतीय क्षेत्रों में भूस्खलन से जनजीवन बेहाल है। वहीं प्रदेश में वर्षा को लेकर चेतावनी जारी है। दून समेत सात जिलों में आज भारी बारिश के आसार हैं। मौसम विभाग ने Dehradun, टिहरी, पौड़ी, हरिद्वार, नैनीताल, चंपावत और उधम सिंह नगर जिले के कई इलाकों के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। वहीं राजधानी दून में मौसम की चेतावनी के बाद थाना रायपुर पुलिस ने रायपुर क्षेत्र अंतर्गत Maldevta, Raipur, Shanti Vihar, Sapera Basti, DS colony, Rajiv Nagar, Kandauli, Tapovan road जैसे नदी नालों के किनारे रहने वाले नागरिकों से सुरक्षित स्थान में शिफ्ट होने और सतर्क रहने की अपील की है। उत्तराखंड राज्य में भारी बारिश से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। एसडीआरएफ की टीमें लगातार राहत और बचाव अभियान चला रही हैं। आपको बता दें कि उत्तराखंड में लगातार हो रही बारिश के कारण जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। कहीं जलभराव तो कहीं वाहनों के बहने की सूचना पर एसडीआरएफ कमांडेंट मणिकांत मिश्रा के निर्देशानुसार एसडीआरएफ टीमें रात भर राहत और बचाव कार्य में जुटी रहीं। बता दें कि एसडीआरएफ ने ऋषिकेश में खारा स्रोत के पास कुछ घरों में हुए जलभराव में फंसे लोगों का रेस्क्यू कर सुरक्षित स्थान पर पहुंचाया। इसके अलावा भारी बारिश में अभी भी रेस्क्यू कार्य लगातार जारी है। लाल कुआँ तराई पूर्वी वन प्रभाग हल्द्वानी डौली रेंज की वन विभाग टीम ने पिछले नौ महीनों में अवैध खनन, लकड़ी और लीसा तस्करों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई करते हुए पैंतीस से अधिक केस दर्ज कर उनसे पैंतीस लाख से अधिक का जुर्माना वसूल किया है। वहीं वन विभाग की इस कार्रवाई से वन तस्करों में हड़कंप मचा हुआ है। डौली रेंज के वन क्षेत्राधिकारी नवीन सिंह पवार ने बताया कि पिछले नौ महीनों में पैंतीस से अधिक केस दर्ज किए गए और कई वाहन भी सीज किए गए, जिसमें लीसे से लदे वाहन भी शामिल हैं। उन्होंने चेतावनी दी है कि अगर इन मामलों में कोई सम्मिलित पाया जाता है तो उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी।
में हमारे द्वारा प्रत्येक अपने अनुभाग में कर्मचारी तैनात किए गए हैं, जहाँ पर वन दरोगा, वन रक्षक मुस्तैदी से कार्य कर रहे हैं। अभी तक कोई अवैध घटना हमारे प्रकाश में नहीं आई है, लेकिन कोई भी घटना प्रकाश में आती तो हम उसमें त्वरित कार्रवाई करते रहेंगे।
उत्तराखंड के प्रख्यात सीनियर फिजिशियन और cardiologist doctor S D Joshi और पराशर पैथोलॉजी और इमेजिंग सेंटर के निदेशक डॉक्टर अंकित पराशर और डॉक्टर कनिका दत्ता पराशर की ओर से 15 अगस्त से एक सप्ताह तक मरीजों के लिए निःशुल्क हेल्थ कैंप का आयोजन किया जाएगा। इसके तहत जोगीवाला चौक स्थित उनके क्लिनिक पर गरीब और जरूरतमंद मरीजों का इलाज निःशुल्क किया जाएगा। इसके अलावा पराशर पैथोलॉजी और इमेजिंग सेंटर के निदेशक डॉक्टर अंकित पराशर ने भी मरीजों की जांच में सत्तर प्रतिशत तक छूट देने का ऐलान किया है।
हमारे लिए एक विशेष है, हमारे देश की स्वतंत्रता के बाद ये विशेष एक वर्ष है। तो इसमें हमने सोचा क्यों ना हम अगर हमारे देश में इस तरह से हर जगह अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है तो हम भी अपनी तरफ से कुछ करें, क्योंकि हमारी विचार एक नई सोच संस्था जो है सामाजिक कार्य करती रहती है। तो हमारे सचिव महोदय के साथ जब बैठक हुई तो उसमें हमें ये विचार आया कि हमें अपने जो लोग हैं जिनको की ज़रूरत है, जो लोग की परेशान रहते हैं, उनको क्यों ना हम इस तरह से मदद करें।
इसमें सर सुविधाएं ये रहेंगी कि पैथोलॉजी, एक्सरे, अल्ट्रासाउंड में 70 परसेंट की छूट रहेगी, केवल 30 परसेंट चार्ज किया जाएगा और सीटी स्कैन और एमआरआई में 50 परसेंट की छूट रहेगी। सभी स्वतंत्रता सेनानियों और उनके परिजनों के लिए, पत्रकार जन के लिए और जो पद्म भूषण सम्मानित हैं उनके जो पत, वो हैं जो बेसिकली घर वाले हैं जो जिनके, तो इन सब के लिए हम लोगों ने ये सुविधा का वो निश्चय किया है।
आश्रित।
रानीखेत पर्वतारोहण और आउटडोर क्लब ने कुमाऊं रेजिमेंट सेंटर और सीमा सशस्त्र बल रानीखेत और स्थानीय प्रशासन के सहयोग से मानसून मिनी मैराथन का आयोजन किया। बारिश के बावजूद सुबह सोमनाथ ग्राउंड से झंडी दिखाकर धावकों को रवाना किया गया। क्लब की ओर से समय समय पर आयोजित की जाने वाली एडवेंचर गतिविधियों में रानीखेत शहर के अलावा आसपास के अन्य कस्बों, नगरों और दूरदराज के शहरों से भी एडवेंचर प्रेमियों के भाग लेने का मौका मिलता है। पौड़ी में द्वारीखाल ब्लॉक प्रमुख महेंद्र सिंह राणा ने जसपुर गांव में आयोजित ग्रामवासी एवं प्रवासी भातृ मिलन समारोह में प्रतिभाग किया। जसपुर पहुंचने पर ग्रामवासियों प्रवासियों ने ब्लॉक प्रमुख महेंद्र राणा का ढोल दमाऊ और फूल मालाओं से स्वागत किया। इस दौरान ग्रामवासियों ने प्रमुख के सामने अपनी समस्याएं रखी, जिन्हें उन्होंने अपनी प्राथमिकता के आधार पर निराकरण करने का आश्वासन दिया। महेंद्र राणा ने कहा कि ग्रामवासियों और प्रवासियों की ओर से ये एक सार्थक प्रयास है, इससे हमारे बीच में भाईचारा और आपसी सौहार्द बढ़ता है।
आज द्वारीखाल ब्लॉक के अंतर्गत विकास समिति जसपुर में नागराजा की पूजा थी और मुझे जसपुर समिति द्वारा बुलाया गया था। मैं नागराजा देवता से प्रार्थना करूंगा उन सब की मनोकामना पूर्ण हो और विकास समिति जसपुर का धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने मुझे बुलाया।
केदार घाटी के चंद्रनगर में बाला सुंदरी संस्था द्वारा 10 दिवसीय शिव महापुराण का भव्य आयोजन किया गया। इस दौरान बड़ी संख्या में दूर दराज से भक्तों की भीड़ उमड़ी। वहीं बाला सुंदरी संस्था के सौजन्य से शिव महापुराण का भव्य आयोजन किया गया, जिसमें आरती गुसाई टीम ने शिव पार्वती विवाह का मंचन कर सभी भक्तों का मन मोह लिया। वहीं कथावाचक आचार्य सुभाष जोशी ने सभी भक्तों को कथा सुनाई।
देखो, भागवत और शिव महापुराण भगवान शिव और भगवान विष्णु कोई अलग नहीं है। उनका एक ही रूप है और भिन्न भिन्न रूप में जो है वो संसार को तारते हैं। यहाँ पर शिव महापुराण के माध्यम से शिव का मन, शिव मने होता है कल्याण, यानी कि शिव में यदि शक्ति नहीं है तो वो सब है, और जब शक्ति का प्रादुर्भाव होता है तब जाके वो शिव बनता है।